नमस्कार दोस्तों, vets club in Hindi channel में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज स्क्रीन पे जो आप भैंस देख रहे हैं, पशुपालक भाई ने हमें बताया है कि इस भैंस ने दो दिन पहले जब ये खेत में ग्वार निकालवा रहे थे मशीन से, उस समय जो कचरा बचता है, बारीक कचरा, वो खा लिया था। अब ये नौ महीने की प्रेग्नेंट है, साढ़े आठ की बता रहे हैं, साढ़े आठ महीने की प्रेग्नेंट है और वो कचरा खा लिया है। और कचरा खाने के दो तीन घंटे बाद से ही इसने जुगाली करना बंद कर दिया। कभी उठ रही है, कभी बैठ रही है और पीछे के शरीर को थोड़ा सा खींच रही है। जब पशुपालक भाई को ये पता लगा तो उन्होंने लोकल जो भी कंपाउंडर है उनसे कुछ इंजेक्शन्स भी लगवाए और साथ में बता रहे हैं कि रूमिनोटोरिक बॉलस इन्होंने आठ बॉलस दे दिए दो समय में, कल भी दे दी और आज सुबह भी इसको आठ बॉलस दे दी गई है, चार कल चार आज। लेकिन उसके बावजूद कोई सुधार नहीं है और इसने खाना पीना बिल्कुल बंद कर रखा है, जुगाली भी बंद कर रखी है। अब ऐसी स्थिति अगर हमारे साथ आती है तो हमें क्या करना चाहिए? ऐसी स्थिति में हम एक अंदाज लगा सकते हैं कि अगर मान लीजिए प्रेग्नेंट है और ऐसा कुछ खाने की हिस्ट्री नहीं होती तो हम ये सोचते कि इसकी बच्चेदानी में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, बच्चे में प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन इसकी श्योर हिस्ट्री है कि इसने अटपटा कुछ खाया था और उसके बाद इसको पतले दस्त भी हुए हैं। तो ऐसी कंडीशन अगर हमें फील्ड में मिलती है, देखिए आफरा वगैरह कुछ भी नहीं है, गोबर कर रही है वो भी पतला कर रही है बिल्कुल। तो हमारे पांडे जी और योगेश जी पहुंचे हैं इलाज करने के लिए। तो योगेश जी ने पच्चीस एम एल बीस एम एल की सिरेंज निकाली है और अठारह नंबर की साथ में ले ली है इन्होंने नीडल और दोनों को तैयार कर लिया है। अब देखते हैं कौन-कौन से इंजेक्शन इन्होंने लगाने का विचार किया है। जी हाँ, पहला इंजेक्शन इन्होंने लिया है एट्रोपिन सल्फेट। एट्रोपिन सल्फेट जो कि पेट में जो भी पॉइजन होता है उसमें काम आता है। तो कितना ले रहे हैं ये? 10 एम एल एट्रोपिन सल्फेट ले रहे हैं। जहाँ पे भी अटपटा कुछ खाने की हिस्ट्री हो तो वहाँ पे ये ज़रूरी है। कल पेट दर्द था इसको, लेकिन आज पेट दर्द की शिकायत तो नहीं है, लेकिन शरीर इसका खींचा खींचा सा है और पीछे से शरीर को खींच रही है और जुगाली करना बंद है, खाना पीना बंद है। तो पहला इंजेक्शन इन्होंने इंट्रामस्कुलर, थोड़ा सा भैंस हिली है, इंट्रामस्कुलरली इन्होंने पहला इंजेक्शन लगाया है एट्रोपिन सल्फेट। आराम से रबिंग करवा दी है, वही प्रोसेस पानी से साफ भी कर लिया इसको। उसके बाद आगे बढ़े हैं दूसरे इंजेक्शन की तरफ। तो दूसरा इंजेक्शन इन्होंने हाथ में लिया है सीपीएम। सीपीएम क्योंकि इसमें हिस्टामिन सिक्रेट हो सकते हैं, तो हिस्टामिन सिक्रेशन को रोकने के लिए इन्होंने सीपीएम यूज़ किया है।
और साथ में ले लिया है बी कॉम्प्लेक्स। बी कॉम्प्लेक्स जो कि लिवर एक्सट्रैक्ट के साथ है, भूख बढ़ाने में और पाचन शक्ति संबंधी जितनी भी समस्याएं हैं उनको बी कॉम्प्लेक्स दूर करेगा। और योगेश जी इसको लगा रहे हैं दूसरे पिट्ठे पे इंट्रामस्कुलरली, आराम से लग गया है। रबिंग भी अच्छे तरीके से पशुपालक भाई से करवा लेंगे। ये देखिए अच्छे तरीके से रबिंग करवाने के बाद अब थर्ड इंजेक्शन ये कौन सा देने वाले हैं, कीटोप्रोफेन। जी हाँ, इस केस में कीटोप्रोफेन बहुत ही अच्छा काम करेगा। प्रेगनेंसी सेफ है, अकड़न में और कहीं पे भी मान लीजिए ये खिंचाव हो रहा है उसमें, दर्द में, सूजन में, बुखार में, सब में काम करेगा। लेकिन यहाँ पे तो जब बीमारी हमारे सामने है, स्पष्ट है, तो कुछ भी देखने की आवश्यकता नहीं है। हमें जो भी इसने अटपटा खाया है उसके लिए ट्रीटमेंट करना है। तो योगेश जी ने कीटोप्रोफेन नेक रीजन पे लगा दिया है। अब अच्छे तरीके से ये मालिश करवा देंगे। ये जो चारों इंजेक्शन लगाए हैं इसके बाद देखते हैं कौन से इंजेक्शन और लगते हैं। इसमें एंटीबायोटिक का कोई ख़ास रोल नहीं है, क्योंकि जब साफ हिस्ट्री है कुछ खाने की तो एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आपको लगता है टेम्परेचर है तो टेम्परेचर चेक कर सकते हैं और एंटीबायोटिक भी लगा सकते हैं। लेकिन जब खिंचाव हो रहा है, इस प्रकार की कंडीशन है, तो इसमें एंटीबायोटिक का कोई ख़ास रोल यहाँ पे इन दोनों को लगा नहीं है। तभी इन्होंने शायद, अब ये क्या गुफ्तगू चल रही है, लेकिन जब इतनी देर हो गई है तो मुझे नहीं लगता कि कोई इंजेक्शन आगे लगाने वाले हैं। तो ये चारों इंजेक्शन इन्होंने यूज़ किए हैं, भैंस को फ्री करवा दिया है। अब ऐसे केसेस में क्या होता है फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए इसने तो पतला गोबर शुरू कर दिया, अगर पतला गोबर नहीं करती तो फिर दिक्कत रहती, तो उस समय आफरे की शिकायत होने की भी संभावनाएं रहती। और आफरे की शिकायत होती तो हमें आफरे के लिए और कब्ज के लिए अलग से इसको ट्रीटमेंट देना होता। जैसे रूमिनेटोरिक कई प्रकार के पाउडर आते हैं, कई प्रकार के पाचक पाउडर आते हैं, वो हमें देने पड़ते। हो सकता है सरसों का तेल भी हमें इसको देना पड़े, थोड़ी बहुत हींग भी देनी पड़ती अगर ज़्यादा आफरा होता तो। लेकिन यहाँ पे ऐसी कंडीशन है नहीं, तो हर्बल डीवॉर्मर, क्योंकि इनको लग रहा है कि जब रूमिनेटोरिक इतने दे दिए हैं उसके बावजूद इसने जुगाली शुरू नहीं की, तो क्यों ना इस ट्रीटमेंट के साथ हर्बल डीवॉर्मर भी दिया जाए, जो कि इनके हाथ में आप देख रहे हैं ये डीवॉर्मर है रूमोसेफ किलर। तो रूमोसेफ किलर जो डीवॉर्मर इन्होंने दिया, हर्बल डीवॉर्मर, जिसकी मदद से क्या होगा कि मान लीजिए छोटे मोटे कीटाणु अंदर हैं, पैरासाइट्स हैं, तो वो मर जाएंगे तो पशु जो है वो जल्दी ठीक हो जाएगा। क्योंकि इसमें डायरिया की भी हिस्ट्री है और डायरिया में बदबू भी आ रही है, तो हो सकता है अंदर कीटाणु थे और इधर से इसने अटपटा खाया तो उसकी वजह से इसको प्रॉब्लम ज़्यादा हो गए। अब ऐसे केसेस में क्या होता है कि जब थोड़ी सी तकलीफ बढ़ती है तो सेलाइन की ज़रूरत पड़ती है। और सेलाइन में हमें आरएल यानी रिंगर लैक्टेट यूज़ कर सकते हैं। और रिंगर लैक्टेट भी जब आठ महीने की प्रेग्नेंट है तो खड़े खड़े ही लगाना है और कम से कम दो लीटर इसको रिंगर लैक्टेट लगाना पड़ेगा। और रिंगर लैक्टेट के साथ में आप सभी को पता है कि जैसे कि आपके vitamin B one, B twelve और बी सिक्स जो आईवी रूट से आते हैं, वो भी हमें सेलाइन के साथ लगाने पड़ते, जिससे इसकी रिकवरी जो है वो बहुत ही जल्दी हो जाती। इसके अलावा कई बार ऐसे केसेस में क्या होता है साथियों, रूमन की पीएच डिस्टर्ब हो जाती। यानी अगर इस इलाज से भी इसने खाना पीना शुरू नहीं किया हो तो हमें रूमन बफर देने पड़ेंगे जो रूमन की पीएच को कंट्रोल करे। उस स्थिति में पीएच स्ट्रिप आती है, वो पीएच स्ट्रिप से हम थोड़ा सा रूमन से पानी निकालेंगे और पीएच स्ट्रिप से चेक कर लेंगे कि रूमन की पीएच क्या है। अगर पीएच नॉर्मल है तो ऐसी स्थिति होगी नहीं, और अगर मान लीजिए पीएच कम है यानी कि एसिडोसिस है तो हम पीएच को बढ़ाने के लिए मीठा सोडा वगैरह देंगे। और अगर मान लीजिए कि पीएच ज़्यादा है यानी एल्कलोसिस है तो हम नींबू हो गया, सिरका हो गया, ऐसी चीज़ें इसमें साथ में ऐड करेंगे। और ये एक या दो दिन अगर हम देंगे तो उससे बहुत अच्छी रिकवरी मिल जाएगी। लेकिन जब गोबर करने लग गई है तो इन सभी बातों की हमें ज़रूरत पड़ेगी नहीं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप बकरियों का इलाज भी प्रैक्टिकली देखना चाह रहे हैं तो आपको ये जो लोगो दिख रहा है बकरी का इलाज और देखभाल, इसमें विजिट करके सब्सक्राइब कर लें। और सभी प्रकार के देसी इलाज हमारे डीडी रामावत चैनल पे मिलेंगे, जो आपको ये लोगो दिख रहा है उसमें जा करके और विजिट कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर लें।